दिन चाहे सुख के हों या दुख के भगवान अपने भगतों का साथ अवश्य देते हैं तो नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आप सब का हार्ति खार्तिक स्वागत अभीनन्द। बिटा अब 31 जनवरी को आ रही है माग महीने के कृष्ण पक्ष की गनेश चतोर्ति जो संतान को दिर्ग आयू प्रदान करने वाली और अखंड सो भाग्य देने वाली होती हैं तो आईए आज हम सुनते हैं इसकी कथा एक साहुकार था एक साहुकार्नी थी वे धार्म दान पुन्य वरत कुछ नहीं करते थी इस कारण उनके संतान नहीं हुई एक दिन पडोसन माई चोथ की कहानी सुन रही थी तो साहुकार्नी ने पूछा आप किस की कहानी सुन रही हो उसने का आज माई चोथ का मेरा वरत है मैं उसी की कहानी सुन रही हूँ साहुकार्णी ने पूछा इसके करने से क्या होता है तब पडोसन ने कहा अन, धर्म, संतान सब कुछ मिलता है तब साहुकार्णी ने कहा अगर मैं गर्ब वती हो जाओं तो सवा किलो का तिलकुटा बनाऊंगी और चोत माता का व्रत भी करूंगी कुछ दिनों बाद साहुकार्णी गर्ब वती हो गई तब साहुकार्णी ने कहा अगर मेरे लड़का होगा तो धाई किलो का तिलकुटा बनाऊंगी उसके लड़का भी हो गया फिर उसने कहा कि हे चोत माता इसका विवाहा हो जाए तो सवा मन का तिलकुटा बनाऊंगी बेटे का विवाहा तैर हो गया वे बारात लेकर लड़की वालों के घर पहुच गए अब चोथ माता ने सोचा इसने जब गर्वती नहीं हुई थी तब तिलकुटा बोला था अब लड़के का विवाहा करने चली है लेकिन इसने एक बार भी तिलकुटा नहीं बनाया अगर इसको चुटकला नहीं दिखाया तो कल्यूग में मेरी पूजा कोन करेगा इधर लड़के ने तीन फेरे लिये थे कि चोथे फेरे में चोथ माता ने दुलहे बने तासी समय बाद जब गंगोर आई लड़किया गंगोर की पूजा करने के लिए उसी पीपल के पेड़ के पास से दूब लेने आती पीपल पर बैठा दुलहा एक लड़की को देखकर बोलता ये है मेरी अधब्याही लड़की ये सुन-सुन कर वे लड़की चिंदित रहने लगी उस लड़की की माने एक दिल लड़की से पूछा कि मैं तो तुझे अच्छा खाने पीने को देती हूँ फिर भी तो कमजोर होती जा रही है क्या कारण है तब लड़की ने कहा मा मैं जब रोज दूब लेने जाती हूँ तो पीपल पर एक दुलहा बैठा हुआ है उसके हाथों में महन्दी लगी हुई है और सिर पर सेहरा पैना हुआ है मुझे देखकर रोज कहता है ये है मेरी अर्ध ब्याही हुई लड़की जब लड़की की मा ने वहाँ जाकर देखा तो वो तो उसी का जवाई निकला तब मा ने कहा कि आप मेरी बेटी से आधा भी वहाँ करके यहां क्यों बैठे हो तो दुलहे ने कहा मुझे चोत माता ने यहां बिठाया है मेरी माने चोत माता का तिलकुटा बोला था लेकिन बनाया नहीं तो चोत माता ने नराज होकर मुझे सेरों के बीच से उठा कर यहां बिठा दिया लड़की की माने सारी बात लड़के की मा को बताई, साहु कार्णी ने कहा कि है चोत माता, मेरा बेटा घर आ जाये तो मैं धाई मन का तिलकुटा बनाऊंगी, लड़की की माने भी धाई मन का तिलकुटा बोल दिया, चोत माता राजी हो गई, लड़के का विवहा पूरा हो फिर साहु कार्णी ने बड़े धूमधाम से चोथ माता का ब्रत किया वे तिलकुटा बनाया। सभी को तिलकुटे का प्रसाद बांटा और पूरी नगरी में ये घोशना करवा दी। अगर कथा आपको पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शियर करें, कमेंट करें और बेल आइकेन के बटन को दवाएं ताकि अगली कठा का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिली धन्यवाद